दोस्तों, मोबाइल का नेट खोलने के साथ ही यहाँ पे Instagram का इतना नोटिफिकेशन आने लगता है कि जिससे लोग परेशान हो जाते हैं। फटाफट नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा आ जाता है या फिर पूरा दिन Instagram का नोटिफिकेशन आते रहता है, तो आप इस नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हो, ठीक है। आप जब Instagram ओपन करोगे तभी आपको दिखेंगे कि किसने फॉलो किया, किसने लाइक किया, किसने मैसेज किया, बट यहाँ पे नोटिफिकेशन में इसका नोटिफिकेशन नहीं आएगा। इसको आप बंद कर सकते हो। टूटू से बजने से आप परेशान भी हो गए होंगे। जब आप Instagram ओपन करोगे ना तब आपको पता चलेगा कि कितने लोगों ने आपको फॉलो किया, लाइक किया, जो भी किया है, बट इसका नोटिफिकेशन आप बंद कर सकते हैं। तो किस तरीके से क्या क्या करना है, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। एंड आप इस चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। देखिए, नोटिफिकेशन को बंद करने के लिए सिंपल से अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लीजिए। सबसे पहले मैं सेटिंग से ही बताऊंगा, आप भी अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कीजिए और जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ सेम टू सेम आप भी कीजिएगा। सेटिंग में दोस्तों आपको ऐप का ऑप्शन ढूंढ लेना है। ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप के नाम से कोई भी ऑप्शन मिले उस पर आप क्लिक कर लीजिए। ऊपर नीचे देख लीजिएगा, आपको ऐप के नाम से ऑप्शन मिलेगा। सिंपल से हम ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप लिस्ट पे क्लिक कर लेना है दोस्तों, जो कि ऊपर में ही आपको ऐप लिस्ट का भी ऑप्शन मिलता है। जैसे आप ऐप लिस्ट पे आ जाएंगे फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे Instagram को ढूंढ लेना है। यहाँ पे हर एप्लीकेशन मिलता है जो भी आपके फ़ोन में है, व्हाट्सअप, फेसबुक, Instagram सारे कुछ मिलेंगे। तो आपको Instagram को ढूंढ के Instagram पे क्लिक करना है और Instagram पे आने के बाद आपको मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। नोटिफिकेशन को बंद करने के लिए मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं फ्रेंड। एंड आपको यहाँ पे इसको ऑफ कर देना है। देखो अलाउ नोटिफिकेशन जो लिखा हुआ है ऊपर में, इसको आप ऑफ कर दीजिए। और जैसे आप ऑफ कर दोगे फ्रेंड, आपका नोटिफिकेशन बंद हो जाएंगे Instagram का। और दूसरे ऐप का तो आएगा, जैसे कि व्हाट्सअप वगैरह का तो आएगा ही। अगर आप व्हाट्सअप का भी बंद करना चाहते हैं तो इसी तरीके से बंद कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में जरूर।